नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए शेयर मार्केट की वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेट यानी आईआरएफसी की शेयर के बारे में। यानी कि आपने इस कंपनी की शेयर को होल्ड कर रखा है या फिर ले रखा है तो आपको नेक्स्ट क्या करना चाहिए, या फिर आप इसके अंदर पैसा इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आपको नेक्स्ट क्या करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन यहाँ सबसे पहले आप जान लीजिए एक्सपर्ट क्या कहते हैं, एक्सपर्ट की क्या राय है उसके बारे में। एंड उसके बाद में मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के एंड में कुछ ऐसी बातें आईआरएफसी शेयर के बारे में जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और जिनको जानकर आप ये फुल्ली डिसीजन ले पाओगे कि आपको इसके अंदर क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले जानते हैं एक्सपर्ट की राय।
इनका सवाल आया है आईआरएफसी के ऊपर और आईआरएफसी के शेयर इन्होंने एक सौ सत्तर रुपये के भाव पर ले रखे हैं। और हमारे एक दर्शक हैं अभिजीत जी, कह रहे हैं कि hello Vipul sir, hi Ravi sir, good afternoon. IRFC के शेयर इन्होंने भी ले रखे हैं एक सौ अस्सी के भाव पर, डेढ़ सौ शेयर हैं, इसमें क्या और ऐड कर सकते हैं? पावर पे बात हो गई सर, अगर इस आईआरएफसी के साथ साथ अगर आप ओवरऑल एक रेलवे पे व्यू दे दें कि क्या करना चाहिए तो बड़ी मेहरबानी होगी, ताकि पावर और रेलवे दो कम से कम सेक्टर हमारे कंप्लीट तरीके से कवर हो जाएंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। आपकी राय आईआरएफसी पे और ओवरऑल रेलवे पे?
देखिए, आईआरएफसी पे बिल्कुल अब चढ़ाई करने की बारी आ रही है। चढ़ाई से लड़ाई करना है और लड़ाई तक पे कहाँ पे से शुरू करनी है वो करनी है। 171 जो आ रहा है करंट मार्केट भाव और 168, इसके बीच में पूरी सेना बिछा दीजिए खरीदने की और इसको ले जाएंगे कहाँ तक, जब वापस 185 आएगा, 200 आएंगे तब निकलेंगे, तब तक अभी दौड़ बाकी है। तो रेलवे के स्टॉक में, ये स्टॉक में अच्छा है कि एक करेक्शन आया जिससे आपको मिल पाया। दूसरे स्टॉक की तरफ अगर जाते हैं तो देखिए, मैं रेलवे के ही स्टॉक्स की चर्चा इसलिए कर रहा हूं क्योंकि अलग से इस समय मोमेंटम पूरे रेलवे पे है। कौन निकल गया आपको याद होगा, नाम लेता हूं तो थोड़ा सा पेन भी होता है कि बाय नहीं कर पाए होंगे। रेलटेल भाग गया, राइट्स भाग गए, टेक्स रेल भी इस समय अच्छी जगह पे मिल रहा है, तो टेक्स इंफ्रा लिख लीजिए, एक सौ छत्तीस सैंतीस रुपए के पास चल रहा है, उसको बाय कर सकते हैं।
हम्म।
कहां तक करना है, 130 तक करना है। इरिकॉन 270 रुपए चल रहा है, अच्छा लग रहा है, 265 तक भी आए तो भी खरीद सकते हैं। तो ये तीन स्टॉक्स अभी रडार पर हैं और आज की कंप्लीट हो गए 9 स्टॉक्स।
हम्म।
मुझे लगता है काफी ज्यादा हो गए हैं इनको आप और इनको आप लोग।
काफी ज्यादा हो गए बिल्कुल। और जिन लोगों के पास है उनके लिए भी भाई ऐड करना चाह रहे हैं तो आप ऐड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं आईआरएफसी के शेयर के बारे में एंड आज भी ये 176 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँ इसका जो है लास्ट प्रीवियस डे के चार्ट्स को दिखाना चाहूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं वन डे का ये परफॉर्म कर रहा है आज का। लास्ट फाइव डेज़ की यहाँ पे बात करें तो फाइव डेज़ के अंदर ऊपर तो यहाँ पे गया है डेफिनेटली, लेकिन उसके बाद में डाउन की ओर मूव कर रहा है। क्योंकि फ्रेंड्स किसी भी शेयर की प्राइस अगर डाउन जा रही है तो एकदम सीधी रेखा में डाउन नहीं जाएगी, यानी कि ऐसे डाउन नहीं जाएगी, और ऊपर जा रही है तो भी ऐसे ऊपर नहीं जाएगी।
उसको जाने के डाउन जाने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे आना पड़ेगा, फिर थोड़ा सा ऊपर जाना पड़ेगा एंड फिर से डाउन आएगी, फिर से ऊपर, फिर से डाउन, कुछ इस तरह से पैटर्न की ओर डाउन में आएगी। एंड वही बात करें अप साइड की तरफ, अप साइड में भी थोड़ा सा ऊपर जाएगी एंड थोड़ा सा रिटेस्ट में आएगी नीचे की तरफ एंड फिर से ऊपर जाएगी, फिर से ऊपर नीचे जाएगी। तो कुछ इस तरह से शेयर की प्राइस ऊपर जाती है, ये आपको समझ में आनी चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं कि थोड़ा सा डाउन में आता है मार्केट, वहीं पे पैनिक हो जाते हैं एंड वो वहाँ से एग्जिट कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है। चलिए एक बार इस शेयर के फंडामेंटल को जान लेते हैं, टेक्निकल फंडामेंटल क्या कहता है, कितना स्ट्रॉन्ग है, जिससे आपको ये क्लियरली एक आइडिया मिल जाएगा इस शेयर के अंदर आपको होल्डिंग करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, या फिर आप एक इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं क्योंकि इसकी प्राइस थोड़ी डाउन में आ रही है, तो आपको ये मन में होगा कि इसके अंदर कुछ जो है शेयर शेयर के अंदर पैसा इन्वेस्ट करें, तो वो सारे डाउट जो है आपके क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स इसकी टेक्निकल फंडामेंटल की यहाँ पे बात करें तो मार्केट कैप आप यहाँ पर देख सकते हैं दो लाख तीस हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ का यहाँ पे मार्केट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा काफ़ी अच्छा मार्केट कैप है यहाँ पे आप देख सकते हैं। वहीं पे बात करें रिटर्न ऑफ एम्प्लॉय की, तो यहाँ पे जो है इसकी वैल्यू भी थर्टीन है, जो कि ठीक ठाक है, काफ़ी अच्छी है। एंड पी रेशियो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिलहाल थर्टी फाइव है। एंड इसके अलावा यहाँ पे बात करें डेप्ट टू इक्विटी रेशियो की, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पे एक से बहुत ही ज़्यादा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसके अकॉर्डिंग आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि इस कंपनी के ऊपर कितना डेप्ट हो सकता है। एंड नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इस कंपनी के रेवेन्यू की, नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इस कंपनी की रेवेन्यू की, तो यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर यहाँ पे इसका रेवेन्यू थोड़ा डिक्रीज हो रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दिसंबर वाले रेवेन्यू की यहाँ पे दिसंबर वाले रेवेन्यू की तुलना में यहाँ पे जो मार्च वाला रेवेन्यू यहाँ पे जनरेट हुआ है वो काफ़ी कम हुआ है। एंड बात बात करें यहाँ पे प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट का मार्जिन तो यहाँ पे ग्रो कर रहा है ऑलमोस्ट। एंड उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट एक अच्छे खासे मार्जिन की मार्जिन के साथ ग्रो कर रहा है। फ्रेंड्स बात करें एंड के अंदर इसकी होल्डिंग की, तो होल्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रमोटर ने यहाँ पे 86% के साथ होल्डिंग कर रखी है, रिटेल ने यहाँ पे 11% कर रखी है, एफ I I ने यहाँ पे 1% की होल्डिंग कर रखी है। एंड वहीं पे बात करें यहाँ पे डोमेस्टिक की, यानी डी I S की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एक से भी कम परसेंट की यहाँ पे डी I S की होल्डिंग है। और म्यूचुअल म्यूचुअल फंड ने भी एक से कम की यहाँ पे होल्डिंग कर रखी है, जीरो पॉइंट अठारह की होल्डिंग म्यूचुअल फंड की यहाँ पे है। खैर ये तो मेरी खुद की एनालिसिस थी, आपको भी अपनी एनालिसिस करनी चाहिए और ये मेरी जो एनालिसिस है इसके अकॉर्डिंग ही आपको कोई डिसीजन नहीं लेना है। जो भी डिसीजन लेना है वो अपने एडवाइज़र से सलाह लेकर ही करना है एंड खुद से भी रिसर्च करनी है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।